माउजिले में तीन जुन को एक दो वर्ष ये मासूम बच्ची के सव के करी टुकडे मिले थे इस मामले में पुलिस ने एक मैला को हत्या करने के अपराद में ग्रिफतार किया लेकिन मैला के साथ मिलकर इस तरह की दिल देला देने वाली वारदात को अंजाम देने वाले सयोग्यों को गिफतार नहीं कर सकी जिस कारण ग्रावीनों सहीत आम जन में आकरोश व्याप रहा लेकिन को ग्रिफतार कर पुलिस कड़ी से कड़ी सजा देने का काम करे परदासन के दोरान समाच से भी मैला सावित्री ने बताया कि मदबन थाने के लोकीपुर गाओं के निवासिन राम किस्नी देवी की दो वर्ष ये बेटी शिवानी तीस मैं की साम को लापता हो गई थी जिसके बाद उसका साव गाओ के पास तीन जून के दिन कई टुकडों में ब्रामद हुआ जिसके बाद पुलिस राजे सुरी देवी को बच्ची का अपरहन करने और उसे जान से मानने के मामले में ग्रिफतार भी किया लेकिन उसके बाद भी पुलिस अन्य आरोपियों को ग्रिफतार करने में लापरवाई बरत रही है इसलिए हम लोगों ने डीम आफिस पाहुच का पदस्थन किया साथ ही डीम से वहार लगाई कि जल्द सभी आरोपियों को सलाथों के पीछे बेजा जाए नहीं तो बड़ करी कि उठा ले गई उठा कर ले जाकर तीन दीन बाद लाद उसकी अत्यया करके फेक दी इसके बादम्हां कर से लचे ओन इन्दस को लिपा नहीं करने में से वहां परुलीस परसाशन उसकी अभी तक पूलिस क्या कर रहे हैं पूलिस कि कुछ नहीं कर रही है कि योल एक लड़का उसको महिला दो लोग बांदेताने में, आप पुलिस इजमें लिपापती कर रहे हैं, तो यह कहां पर बदाना यह कर रहे हैं, इसलिए करने आए हमको नया चाहिए, जो लड़की खत्या होई है, वो मासुम 17 महीना की लड़की थी, उसको इंसाफ चाहिए, जो मैला ने हत्या की है, उसको आज इवन सजा चाहिए, उसको या फासी की सजा होनी चाहिए, हम यही मांग रहे हैं